हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं शिवम और आपका स्वागत है Website Developers में। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं blogger की settings के बारे में।
हम में से कई लोग अपना ब्लॉग बनाते हैं और सोचते हैं कि उससे पैसा अर्न करें, पर हमारे ब्लॉग के आर्टिकल्स ही गूगल पर रैंक नहीं होते हैं, जिससे हमारे ब्लॉग में ट्रैफिक बहुत कम होता है और हमारी अर्निंग भी इफेक्टेड होती है। ब्लॉग के हर एक आर्टिकल को रैंक कराने के लिए सबसे महत्वपूर्ण होता है कि आपके blogger की सेटिंग अच्छे से हो। अगर आपकी blogger की सेटिंग अच्छे से होगा तो आपका seo भी अच्छा होगा और आपके ब्लॉग का seo बढ़ने से आपके आर्टिकल्स गूगल पर जल्द से जल्द रैंक करने स्टार्ट हो जाएंगे।
अगर आपके आर्टिकल रैंक हो गए तो आपके वेबसाइट में अपने आप ट्रैफिक आने लगेगा और आपका ब्लॉग एक सक्सेसफुल ब्लॉग बन जाएगा।
तो इसलिए यह settings करना आवश्यक है। तो आइए सीखते हैं blogger की सभी settings. वीडियो स्टार्ट करने से पहले मेरा आपसे यह एक सवाल है, क्या आपका ब्लॉग गूगल सर्च में नहीं आता है? इसका आंसर हमें कमेंट करें ताकि हम इसके लिए जल्द से जल्द वीडियो बना सकें। सबसे पहले आपको अपने blogger में लॉगिन हो जाना है। उसके बाद साइड बार में बने settings के ऑप्शन पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर settings के सभी ऑप्शन खुल जाएंगे। सबसे पहला ऑप्शन है टाइटल। यहाँ पर हम अपने blogger का टाइटल देते हैं। आपकी वेबसाइट जिस नाम की बनी उसी से रिलेटेड यहाँ पर टाइटल रखें। इसके बाद डिस्क्रिप्शन, यहाँ पर आपको अपने वेबसाइट का डिस्क्रिप्शन लिखना है जो जो आप अपनी वेबसाइट में बताते हैं। जैसे मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ कुछ कीवर्ड्स वगैरह जो मैं अपनी वेबसाइट में बताने वाला हूँ, और सेव पर क्लिक कर देना है। और यहाँ पर इनको छोड़ देना है जैसे है वैसे ही। और यहाँ पर विजुअल टू सर्च इंजन है, इसे ऑन ही रहने देना। अगर आपका में यह ऑफ हो तो इसे ऑन कर लें। और यहाँ पर नीचे आते हैं, यहाँ पर ब्लॉग एड्रेस का एक फील्ड है। अगर आप अपने ब्लॉग का यूआरएल चेंज करना चाहते हैं तो यहाँ से चेंज कर सकते हैं। यहाँ पर एच टी टी पी एस को ऑन रहने देना है। और थोड़ी नीचे आते हैं यहाँ पर, जो कि हमारे सबसे ज़रूरी है। यहाँ पर है पोस्ट, आप अपने होम पेज में कितनी पोस्ट शो करना चाहते हैं। तो मैं इसे रिड्यूस करके नाइन कर दे रहा हूँ। आप जितने कम पोस्ट होम पेज पर शो करेंगे आपके ब्लॉग की स्पीड उतनी ज़्यादा रहेगी। और यहाँ पर इसे ऑन ही रहने देना है इन दोनों को। और यहाँ पर हमें फॉर्मेटिंग का ऑप्शन मिल जाता है, तो यहाँ से हमें टाइम जोन अपने कंट्री का सिलेक्ट करना है। यह हमारे seo में मदद करता है। मैं अपना इंडिया सिलेक्ट कर लिया हूँ और सेव पर क्लिक कर रहा हूँ। आप अपना सिलेक्ट कर लें। और यहाँ पर डेट हेडर फॉर्मेट पर आप अपने हिसाब से जो भी आपको अच्छा लगता है उसे चूज कर सकते हैं। जैसे यह मुझे बड़ा लग रहा है काफ़ी, इसलिए मैं छोटा सा ले रहा हूँ। डेट फिर मंथ फिर ईयर। और यहाँ पर टाइम स्टैम्प फॉर्मेट वगैरह हैं, इनको भी आप इसी तरह चूज कर सकते हैं। जैसे मैं ये डेट और फिर टाइम लिख रहा हूँ। इसी तरह आप कमेंट का भी चूज कर सकते हैं। और यहाँ पर गाइस सबसे इम्पॉर्टेंट थिंग इनेबल करना है आपको सर्च डिस्क्रिप्शन। और इसके बाद सर्च डिस्क्रिप्शन पर आपको क्लिक करना है और जि, जिस भी टॉपिक के बारे में आपकी वेबसाइट हो उसे रिलेटेड कीवर्ड्स को यहाँ पर प्लेस करना है। जैसे मैं यहाँ पर कई कीवर्ड्स प्लेस कर रहा हूँ जो हमारी वेबसाइट के टॉपिक से रिलेटेड हैं। और इसके बाद सेव पर क्लिक कर देना है।
और यहाँ पर अब नीचे देखते हैं, यह भी बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर custom robots dot T X T को ऑन कर लेना है और custom robots dot T X T पर क्लिक करना है। इसके बाद गाइस आपको डिस्क्रिप्शन में जाकर एक लिंक मिलेगी, उस लिंक पर क्लिक करते ही आप इस पेज पर पहुँच जाएंगे। यहाँ पर बॉटम में आने पर आपको एग्जाम्पल्स के अंदर एक कोड दिया गया है, इसे आपको कॉपी करना है और यहाँ पर पेस्ट कर देना है। अब यहाँ पर आपको ये वेब यूआरएल जहाँ पर लिखा है वहाँ पर अपने ब्लॉग का एड्रेस पेस्ट करना है। जैसे मेरे ब्लॉग का एड्रेस है website developers official dot blogspot dot com और यहाँ पर डबल स्लैश आ जाएगा तो इसे एक बार बैक कर देना है। डबल स्लैश नहीं, सिर्फ सिंगल स्लैश रखना है लास्ट में। और ऊपर वाले में भी साइट यूआरएल की जगह आपको अपने ब्लॉग का यूआरएल पेस्ट करना है और इसे स्लैश हटा देंगे और इसके बाद सेव पर क्लिक कर देना है। अब आपको enable custom robots header tag पर क्लिक करना है और इसे इनेबल करना है। यहाँ पर तीन ऑप्शन हाइड थे वह आप शो होंगे। होम पेज पर क्लिक करना है और यहाँ पर ऑल और नो डीपी पर क्लिक करके सेव कर देना है, इसे ऑन करना है। अचीव एंड सर्च पेजेस पर अब आपको क्लिक करना है और यहाँ नो इंडेक्स नो डीपी को ऑन करना है और सेव पर क्लिक कर देना है। अब पोस्ट एंड पेज टैग पर जाना है और ऑल और नो डीपी को ऑन करना है और सेव पर क्लिक कर देना है।
अब हमारे blogger की settings कंप्लीट हो चुकी हैं और नीचे जो settings हैं उन्हें वैसे ही रहने दें और इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।